मोधी से मुलाकात हुई और उसके बाद आपको अब तस्वीरे दिखाई हमने इसके बाद आपको ये भी जानकारी दे दें कि योगी आदित्यनात की ये जो महा मुलाकात है वो बेहदी महत्पूर मानी जा रही है सरकार घठन के बाद कुछ तस्वीरे और आपको दिखाते है मोधी मंत्री मंडल में यूपी का दबदबा सीटे घटने पर भी मिले दस मंत्री पद मंत्रियों से साधा जातिय समी करण तो नए चेहरों को भी मिला मौका भले ही यूपी से बीजेपी की सीटे कम हो गई हो लेकिन मोधी मंत्री मंडल में यूपी का प्रतिनी धित्व कम नहीं हुआ है बीजेपी ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के अलावा दस मंत्रियों को शपत दिलाकर इस बात का ख्याल रखा है कि संख्या के लिहाज से यूपी से मंत्रियों की संख्या कम ना हो तो दूसरी तरफ जातिय समिकर्णों को भी साधने की पूरी कोशिश की है यूपी के दस मंत्रियों में पिछले बर्क के पाँच मंत्री बने है दलित समाज से दो मंत्रियों ने शपत ली है तो शत्रिय समाज से दो मंत्री बने है और भ्रहमर समाज से एक मंत्री ने शपत ली है आपको बता दें कि पुर्वांचल में बीजेपी के सयोगी दल कोई कमाल नहीं कर सके है ओम प्रकाश राजबर की पार्टी अपने कोटे की सीट हार गई राजबर का बेटा घोसी से चुनाव हार गया है वही निशाद पार्टी की सिती भी ठीक नहीं रही पार्टी अध्यक्ष संजे निशाद के बेटे प्रवीन निशाद लोकसबा का चुनाव हार गए जबकि अनुप्रिया पटेल की पार्टी की हालत भी खराब रही अनुप्रिया पटेल की पार्टी अपने कोटे की दूसरी सीट हार गई जबकि अनूप्रिया खुद कड़े मुकाबले से जीत हांसिल कर पाई हाला कि जैन चौधरी अपने कोटे की दोनों सीटे जीतने में काम्याब रही इस कमी को पूरा करने के लिए मंत्रियों के चैन में बेहग करीब से सोशल इंजिनीरिंग का ख्याल रखा गया है जैसे की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद वैश्चे हैं और पिछड़ा समाज से आते हैं जैन चौधरी जाट हैं जो पिछड़ा जाती है पंकट चौधरी कुर्मी समाज से आते हैं अनुप्रिया पटेल भी कुर्मी जाती से हैं, बीयल वर्मा लोध हैं जो पिछली जाती है, कमलेश पास्वान पासी है और दलित समाज से आते हैं, स्पि बगेल धनगर जाती है जो दलित समाज का हिस्सा है, वहीं राजनात सेंग राजपूत समाज से आते हैं, जबकि इसकी अलावा जितन प्रसाद ब्राम्मान जाती से हैं। दरसल यूपी में बीजेपी ने उम्मीद के मुताबिक कम सीटे हांसिल की हैं। यूपी की 80 सीटों में से बीजेपी के खाते में सिर्थ 33 लोग सबा सीट आई हैं। जबकि समाजवादी पार्टी सबसे बड़ा दल बन कर उभराई है। एसपी को 37 सीटे मिली हैं जबकि उसकी सयोगी कॉंग्रिस के खाते में 6 सीटे आई हैं। चुनावों से पहले ही अखिली श्यादव ने PDA का नारा दिया था। P का मतलब पिछडा, D का मतलब दलित और A का मतलब अर्प संख्यक था। S.P का PDF फॉर्मूला चुनावों के दौरान काम कर गया। S.P ने अपने इतिहास की सबसे बड़ी जीत हांसिल करते हुए 37 सीटे जीत ली हैं। अब माना जा रहा है कि BJP सपाक इस फॉर्मूले को धुस करने की रण नीती बना रही है। इसने 10 में से 7 मंत्री पिछडा और दलित समाज से तालुक रखते हैं। Bureau Report, Republic भारत